अब ब्रत में खाती थ मेच बनाना के लिए डिये है अब और एक बड़ा मिक्सिंग बाव्ल लेंगे और इसमें 20 लगा, 2 कद्दूल कस्की हुई अधThe mess भी अब स enormous contact tussenें और ये वकी आएंगा समय बलोगी आणने नमक अब drivers आट नमक लिया है तो स्वाद अनुसार ऊवलाद सेंधा नमक अयहlais आटा लिया है जिसको आप ब्रत में खा सकते हैं और इसको तीन बड़े चमच एट कर देंगे अगर आपकी आलू ज्यादा गीली है तो आप आटे की मात्रा को थोड़ा और बढ़ा सकते हैं तो अब यह सारी चीजों का अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहां अगर आपको ल कर देंगे इसमें हम दो चमच देशी घी या रिफाइंड एट कर देंगे आप जो भी ब्रत में खाते हैं आप उसको एट कर सकते हैं और यह देखे यह हमारी टिक्की का डो तयार हो गया है और यह मैंने कुछ बारी कटेवे ड्राइ फ्रूट्स लिए हैं तो यहां मैंने काजु मुंफली दाने और किसमिस फीध नमक डेंगे यहां मैंने मानिक और काली मिर्च पाउडर कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको इस तरह से हाथ से थोड़ा सा इसमें गड़ा कर देंगे और अब यहाँ एक से देढ़ चम्मस्ता कि यह ड्राइफ रूट्स बीच में स्टफ कर देंगे यानि ड्राइफ रूट्स को इसमें अच्छे से कवर कर देना है और इस तरह से अब लोई को चारो तरब से कवर करके इस तरह टिक्की बना लेंगे तो इस तरह से अब मैं आपको दूसरी टिक्की भी इस तरह तयार करके दिखा देती हूँ हुआ है कि और अपि 것이 इस तरह से हमारी दूसरी टिक्की भी तैयार हो गयी और हम बागी की बची मेद ही को इस ही तरह से तयार कर लेंगे तो यह चो टिक्की है यह ब्रत में खाने के लिए बहुत ज्यादा अब ब्रत में इसे आसानी से बना सकते हैं और सबसे बड़ी बात कि एक टाइम का खाने का आपका पर्याप्त खाना भी हो जाएगा तो यह देखे यहां हमारी सारी टिक्की बनके तयार हैं और अब इसको हम धीमी-धीमी आज में पैन में सेख लेंगे तो इसके लिए मैंने चमारी पैन लिया हैी और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे और अब यहां जैसा कि आप गी या रिफाइंड isle जो भी यूज करते हैं उसको 4-5 चमज डालके अच्छे से गर्म कर लेंगे और यहां पैन का जैसे ही देशी गी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें टिक्की रखके और इसको हलका ब्राउन होने तक क्रिश्पी होने तक सेक लेंगे तो यहां मैंने गैस के फिलिम को लो होगेगा और इसको जो टेस्ट है वह भी काफी टेस्ट ही होगा तो इस तरह से पैन को इसका जो घी है इसको चारो तरफ ऐसे फैलाते हुए और पैन की जो टिक्की है उनको अच्छे से से शेख लेंगे और यह जैसे एक साइड सेख चाहेंगी तो इसको पलटके अब दू करना है तो आप इसको दोबारा इसी तरह से देसी घी या रिफाइंड ओयल में सेक के सर्व कर सकते हैं इससे क्या है एक तो आपकी टिक्की जो पकी हुई रखी रहेंगी तो यह बनाने में भी बहुत जल्दी बन चाहेगा और साथ ही में जब आप दोबारा इसे सेखेंग टिशू पेपर में टिक्की को रख दिया जो इसका एक्सट्रा ओयल है जो इसका एक्स्ट्रा देशीगी है वो बिल्कुल हट जाएगा और बागी की बची हुई टिक्की इसी तरह से सेख लेंगे तो यहां जो देशी गी है वो थोड़ा कम हो गया है तो इसमें एक से दो चमत देशी गी और एड़ करके और इसको भी इसी तरह से सेख लेंगे तो यह देखे यहां हमारी सारी टिक्की बन के तयार है और अब आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं अगर आप इसे चाहें तो आप इसे दुबारा भी एक बार और क्रिश्पी करने के लिए इसको दुबारा देशी घी में सेख सकते हैं तो ये देखें यहां हमारी टिक्की बन के तयार हैं और अब हम यहाँ हरी चटनी के साथ इसको सर्व कर देंगे तो यहाँ मैंने धनिया हरी मिर्च और पुदी ने की हरी चटनी के साथ इसको सर्व किया है और इसके साथ जीरा वाला दही है जिसे की इसका जो टेश्ट है वो दुगना हो जाएगा तो आप इसे घर पे ब्रत के लिए बना सकते हैं एक तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और साथ में ब्रत में खाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल दी है जल्दी बन जाता है चटपटा भी है रोज-रोज कुछ अलग खाने का मन करता है जिससे की आपका जो खाना है वो भी पर्याप्त हो जाएगा और साथ में जो मुख का टेस्ट है वो भी चेंज हो जाएगा तो आप इस घर पे जरूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके जरूर बताईए फिर मिलते से तरह एक नए वीडियो के साथ